यो घटना आजा बंदा करीब 35 वर्शा गाड़ीको जब मा आम्र गाउं बोजपुर मा बस्ते आम्रो घर निकेई टाणा गाउंको सीमाना नजीकी रहेको एक जंगल को छहू माथ्य। गाउंका मान्चेरू सबय जना त्यो जंगल लाई भूत प्रेतले बस्ते ठाउं बनते तरा मसाने उधा एस्तकुरामा कईली विश्वास कर दिना थे किने मन्दा जीवन ठ्याक के सामनने चल रहेको त्यों बियाना काम बनना जानू पिलका कर फरकेनू अनि पर्वार संग सम हैनक मोडपनी आउसा बने रा त्यो समय दसरी को तयारी बर्खरे शुरूपई रहेको त्यों गाउमा मिला समयत लाएको त्यों रा मर मेरा भाई मिला गवयरा फरक देतियों आमी जंगल को बाटवबयरा करतर फरकेन न थालें त्यों साज के अध्यारो पन थियों हावाको पहल का चीशो बतास बगी राग बन थियों मन मा कता कता थकान बन थियों औने आमी चुपचा पेड़ी राग थियों एक सिन पसी मा अली अगाडी बड़े औने अच्छानक मैले जंगल को एक कुणामा कुने बसतो देखे शुरूमा तो मैले सोचे त्यों रुको कुने ठो लगाए को तियों तो मैले एकुहोर गरे रा तियो आकरी दिला घरी रहे मला यगोने मा निष वव अलगार वने शुपचा ने थियों एक सिन तो त्यान ठेंगों बिये तरो बिस्तारे डरेले मिरो मनमा अडान जमायो। मैले भाईला समाये रोपसलाई अगाडी बन्ना बने। आई पन डरायको सदेखिन थियो। आमी दुबी चुपचापद ओडेरा खतर पर लागयो। जब आमी गहर पगयो। सास फुली सेये को थियो। तरो बुआरा आमाले सबे कुराब बतायों। तरो केई फायदा बहायो। बुआरा आस्ते बन्नुबू। जंगल को आवा चल देरे ती मरे अस्ते देहे कोला। कुने आत्मा या बोधपरे दुदाई न। आमाले पन तेदी सारो चासली नू बहायो। मलायता तेव गुरा एतिके बिर्शेने मन लागे न। किना मन्दाम मत्यतिक वाले तेरे डर आगोते है। रमास्त नंगई आले। तरो तेव रात तेव रात ले मेरो जिवानमा कोईले न बिर्शीने कर ले आयो। रात को करीब दुई वजे कोम दो। अचानक मलाय बिवजे जस्तो मा असुच बायो। आगा खल्ला मेरो कोठामा कुनी अनुठा आवाज सुनिये को जस्तो बायो। सुरु मा मैले अनमान गरे। साय दावा चले को जस्तो लागे। तरो अचानक खाडको नजी कुनी छाया देखे जस्तो लागे। तिव छायाए एकतम अक्लो दियो. सिर्तु लुगामा डाकिये कोदियो रो ठ्यक्कई मईरे जंगलमा देखे गुए आकरिती जस्ते थियो. मीरो मन पुरी कापना थालिए। मा चलन पनी सकिरे गुथे ना अन चिचेवन क कोदा पनी आवाद निसकिरे कोदे ना. तुरून्त चिचीयार आम वाला उठाए। उन्ने ले मेरो कुरा सुन्नुबौ। तरू कुन्देपनी कुरा जई वाले विश्वास करनुबौ। भाले फिरी आश्ते बननुबौ। तिम्ने सबना देखें मुवला। इसतो केपने उदेन। त्यू रात पसिब हने मा पूरे जब मा एकले होंदे मला सले जस्तो मेरो वरी परी कोई बयको जस्तो अनुबब बुन्दे। एक रात तमा सुधिर्याग बलामा कोशेली मेरो कोटा ताने को जस्तो फिल बाहा है। शुरू मात मैं लिए सपना अवला बंधान्दे। तर आखा खोल्दा कोठा मा कोई पुनी उद्यांदे। तर त्यो अनुबब बने साच्ची के वास्तो विखने थियो। अगोत मलाई दिन प्रती दिन डरले केर ना धाले कुथियो। मलाई लाये कुथियो यो सब केवल मेरो दिमाक कुप्रामो। तर के दिन पसी मा पूरी थला परे। मसंगक पुरा गर्ने माँचे रूड हरो ना धाले। मा आफे वितरा हरो ना धाले। आखाले। आखाले। तर कोणी समाधान भायना। अन्तिम मा मलाई काउंको एक जना धामी काहान लगियो। धामीले मलाई एरी रहेरा बने। तिमने कुणी पुराना आत्मेले समाय कोचा। तियो आत्मा तिमना छोड़ना चाहान देना। तेती भन्देरो वान निसकीन भाय। तामीले पुरे गामा अहल्ला फायले देनुब आशा। अब सब्बेले थावाय कि मा कुणी आत्माले सताय कुछू बन्ने कुरा। तामीले साथ दिल नामप पुजा गान्ने सला देनुबौ। उनले महमाती तेरे तंत्र मंत्र गरे। तरा मेरोब इस्तिती वने कोईली पुन सुधर्यको देखिये नौ। मले लागना थाली यू आत्माने मले कोईली चोड़देने सबन्ने कुरा। की सिपना लागी पछी मेरे बुआ आमले घर सला गार आमी येस गाहमा बशेर यू समा सागो समा दान्चे उदे नाई। आमले सहरे जानने परशा रो ठुला ठुला धामी अला देहाँने परशा। जसले यू आत्माला अटाओना सक्षा। बुआ को कुरा सुनेरा आमी सबे कार्मन्डोग एक प्रसिद्ध धामी कायां कई। त्यो धामीले बने तीमला कुने बली दिनु बने आत्माले समा एक पछा। त्यो आत्मा सदिलेजे जाने वालामा सईना। तरह साइद माली अटाओना सक्षा। तीशकोल लागीचे लगाातारा आम्ले पुजा गर रहाँन पर्छा। कसले डिनमा ठीकुन्च मचले उसक्षा। त्यो धामीले लगातार साध डिन समा पुजा गर०। दिन प्रति दिन मेरो इस्थीती पन्ने सुधार हुमधे खो घस्तो देख्यो। अंतीम दिनमा रच्छया का धागा आरूपनी बादियो, रभिस्तार ये मला ठीकुना थालियो, दिस्पजी मला तियो आत्माले कोईली पन शताय गोस्ता फिले बायना, तोर त्यो जंगल त्यो वेलामा गउन रिग लागी एक्तमे डर लागत इस्तान बने गोदियो, मेरो ल झालिवल झाल झाल